आज हम इस वीडियो में आप लोगों को बताएंगे इंटरनेट से रिलेटेड इंपॉर्टेंट objective question. तो आपसे छोटा सा रिक्वेस्ट है, इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और एक बार प्ले लिस्ट और डिस्क्रिप्शन जरूर चेक कर लीजिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है, इंटरनेट क्या है? ऑप्शन ए है लोकल एरिया का नेटवर्क, ऑप्शन बी है एक सिंगल नेटवर्क और ऑप्शन सी है विभिन्न नेटवर्क का एक विशाल कनेक्शन और ऑप्शन डी है इनमें से कोई भी नहीं। तो यहाँ पे ऑप्शन सी जो है वो सही है। इंटरनेट जो है वो विभिन्न नेटवर्क का एक विशाल कनेक्शन है। कहने का मतलब कि पूरे विश्व में अनेकों नेटवर्क के साथ एक विशाल कनेक्शन बनाता है इंटरनेट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंटरनेट की स्पीड को किसमें मापा जाता है? जो इंटरनेट का स्पीड है वो किसमें मापा जाता है? ऑप्शन है G B P S, option B है एम बी पी एस और ऑप्शन सी है के बी पी एस और ऑप्शन डी है इनमें से सभी। तो यहाँ पे ऑप्शन डी जो है वो सही है, इनमें से सभी। देखिए जी बी पी एस में भी मापा जाता है, मतलब गीगाबाइट पर सेकंड जिसका फुल फॉर्म होता है। ऑप्शन बी है एम बी पी एस, तो इसमें भी मापा जाता है मेगाबाइट पर सेकंड और ऑप्शन सी है के बी पी एस, तो किलोबाइट पर सेकंड होता है। ठीक है, अगर आप अपने मोबाइल में इंटरनेट चलाते हैं और इंटरनेट स्पीडर का ऐप रखते होंगे तो कितना स्पीड देता है वो आपको बताता होगा। जैसे के बी पी एस अगर के बी में दे रहा है तो के बी पी एस लिखता होगा। ठीक है, तो इस तरीके से इंटरनेट की स्पीड मापा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में इंटरनेट की शुरुआत कब हुआ? ऑप्शन ए है पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे, ऑप्शन बी है पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ निन्यानवे और ऑप्शन सी है पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ पैंतालीस और ऑप्शन डी है पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ नब्बे। भारत में इंटरनेट की शुरुआत सबसे पहले कब हुआ था? तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन ए जो है वो सही है, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे को भारत में इंटरनेट की शुरुआत हुआ था। अब किसके द्वारा हुआ था ये भी हम आपको बता देते हैं, तो वी एस एन एल के द्वारा हुआ था। अब वी एस एन एल जो है उसका फुल फॉर्म क्या होता है? तो विदेश संचार निगम लिमिटेड होता है। बी एस एन एल नहीं, V S N L. V S N L का फुल फॉर्म विदेश संचार निगम लिमिटेड होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में इंटरनेट की सेवाएं किसके द्वारा उपलब्ध हो रही है? ऑप्शन है V S N L, option B है एम टी एन एल और ऑप्शन सी है ए और बी दोनों और ऑप्शन डी है बी एस एन एल। तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन सी जो है वो सही है, ए और बी दोनों, वी एस एन एल और एम टी एन एल दोनों के द्वारा भारत में इंटरनेट की सेवाएं उपलब्ध हो रही है। फर्स्ट टाइम भारत में इंटरनेट की शुरुआत हुआ था पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे को और वी एस एन एल का फुल फॉर्म होता है विदेश संचार निगम लिमिटेड और एम टी एन एल का फुल फॉर्म होता है महानगर टेलीफोन निगम लिमिटेड और बी एस एन एल का फुल फॉर्म होता है भारत संचार निगम लिमिटेड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दुनिया का पहला वेब ब्राउजर कौन सा है? ऑप्शन है डब्ल्यू डब्ल्यू डब्ल्यू, ऑप्शन बी है ओपेरा मेनू और ऑप्शन सी है गूगल और ऑप्शन डी है कोई नहीं। तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन ए जो है वो सही है, डब्ल्यू डब्ल्यू डब्ल्यू। ये हम आपको पहले बता चुके हैं, थ्योरी हम आपको समझा रहे थे उस वक्त। ठीक है, तो यहाँ पे ऑप्शन ए जो है वो सही है, डब्ल्यू डब्ल्यू जो है वो दुनिया का पहला वेब ब्राउजर है और इसका फुल फॉर्म होता है वर्ल्ड वाइड वेब। और इसका खोज कब हुआ था? तो उन्नीस सौ नब्बे में हुआ था। किसके द्वारा? टिम बर्नर्स ली के द्वारा डब्ल्यू डब्ल्यू का खोज हुआ था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंटरनेट पर प्रयुक्त स्टैंडर्ड प्रोटोकॉल है। ठीक है, जैसे कि इंटरनेट पर प्रयुक्त स्टैंडर्ड प्रोटोकॉल कितना है, ठीक है, और कौन है। ऑप्शन है H T M L, option B है एच टी टी पी और ऑप्शन सी है जावा और ऑप्शन डी है टी सी I P. तो यहाँ पे ऑप्शन डी जो है वो से टी सी I P. Internet पर प्रयुक्त स्टैंडर्ड प्रोटोकॉल जो है वो टी सी I P है। टी सी I P का फुल फॉर्म होता है ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल। इसमें कितने लेयर होते हैं? तो चार लेयर होते हैं। कौन कौन? फर्स्ट होता है एप्लीकेशन, सेकंड होता है प्रेजेंटेशन और थर्ड होता है नेटवर्क और फोर्थ होता है इंटरनेट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व में इंटरनेट का प्रथम बार कब प्रयोग हुआ? ऑप्शन है उन्नीस सौ सत्तर, ऑप्शन बी है उन्नीस सौ उनहत्तर और ऑप्शन सी है उन्नीस सौ अट्ठासी और ऑप्शन डी है उन्नीस सौ पंचानवे। तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन बी जो है वो सही है, उन्नीस सौ उनहत्तर। उन्नीस सौ उनहत्तर में पूरे विश्व में इंटरनेट का प्रथम बार प्रयोग हुआ था। अब कहाँ हुआ था वो भी बता देते हैं। तो अमेरिका के रक्षा विभाग में सबसे पहले इंटरनेट का प्रयोग किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डब्ल्यू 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 के आविष्कारक कौन है? ऑप्शन है बिल गेट्स, ऑप्शन बी है चार्ल्स बेबेज और ऑप्शन सी है टिम बर्नर्स ली और ऑप्शन डी है कोई नहीं। तो यहाँ पे ऑप्शन सी जो है वो सही है, टिम बर्नर्स ली ने डब्ल्यू डब्ल्यू के आविष्कारक हैं। अब कब किए थे वो भी बता देते हैं। तो उन्नीस सौ नब्बे ईस्वी में किए थे। और डब्ल्यू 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 जो है वो सबसे पहला या पुराना वेब ब्राउजर है जिसे सर्च इंजन भी कह सकते हैं। और यू आर एल का आविष्कार टिम बर्नर्स ली ने ही किए थे। यू आर एल क्या है वो भी बता देते हैं। ये जो है इसका फुल फॉर्म होता है यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। ये एक प्रकार के वेब एड्रेस होता है जिसके मदद से किसी भी वेबसाइट पर पहुंच सकते हैं। जैसे इस वीडियो को अगर आप शेयर करेंगे, शेयर करके देख सकते हैं, तो जो लिंक तैयार होता है उसी को यू आर एल कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से इंटरनेट के पिता कौन है? ऑप्शन है टिम बर्नर्स ली, ऑप्शन बी है ब्लेज पास्कल और ऑप्शन सी है चार्ल्स बेबेज और ऑप्शन डी है विंट सर्फ। तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन डी जो है वो सही है, विंट सर्फ ने इंटरनेट का पिता है। ठीक है, ऑप्शन डी सही है विंट सर्फ। और ऑप्शन ए है टिम बर्नर्स ली, तो टिम बर्नर्स ली जो है वो डब्ल्यू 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 के पिता हैं। और ऑप्शन बी है ब्लेज पास्कल, तो ब्लेज पास्कल जो है वो कैलकुलेटर के पिता हैं। और ऑप्शन सी है चार्ल्स बेबेज, तो चार्ल्स बेबेज जो है वो कंप्यूटर के पिता हैं। लेकिन कंप्यूटर के पिता में भी कुछ नियम है कि एनालिटिकल इंजन का आविष्कार कौन किए थे? चार्ल्स बेबेज ने किए थे, जिसमें प्रोग्राम देने का कार्य लेडी एडा अगस्ता ने किए थे, तभी से इन्हें कंप्यूटर का पिता होने का दर्जा दे दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फाइव जी इंटरनेट भारत में कब से लागू किया गया? ऑप्शन ए है तेरह जुलाई, ऑप्शन बी है सत्रह सितंबर और ऑप्शन सी है एक अक्टूबर और ऑप्शन डी है पंद्रह अगस्त। कब से फाइव जी इंटरनेट भारत में लागू किया गया?
ऑप्शन सी जो है वो सही है। एक अक्टूबर दो हज़ार बाईस से भारत में फाइव जी इंटरनेट की शुरुआत कर दिया गया है, लेकिन अभी आपके शहरों में फाइव जी इंटरनेट नहीं चल रहा होगा। ये आपको बता दूं कि दिल्ली जैसे शहरों में अभी स्टार्ट किया गया है, धीरे धीरे हर स्टेट में कर दिया जाएगा और ये फाइव जी जो है वो फोर जी के मुकाबले बहुत बेहतरीन होने वाला है। साफ साफ शब्दों में आपको बता दूं तो फाइव जी इंटरनेट जो है वो एक हज़ार एम बी पी एस तक की डेटा स्पीड मिलने वाला है। M B P S data मतलब कि मेगाबाइट पर सेकेंड डेटा मिलने वाला है आपको। अब ये वीडियो समाप्त होता है। इससे पहले आपको ये बताना है कि आपके स्टेट में फाइव जी इंटरनेट आया है या नहीं। अगर आ चुका है तो अच्छी बात है, और कौन से स्टेट से बिलोंग करते हैं ये भी बता दीजिएगा। और ये वीडियो समाप्त होता है। इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल वाला आइकन जरूर दबा दीजिएगा। मिलेंगे किसी दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।